Hello friends, welcome to another video of class 10th IT unit 2 web applications. इस वीडियो में हम यूनिट 2 web Applications का सेशन नंबर सेवन पढ़ने वाले हैं, Online Transactions. लास्ट वीडियो में Session6 एंड Session5 में हमने ब्लॉग कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे पब्लिश करते हैं, ऑफलाइन Online, वो सारी चीज़ें हमने समझी थी। इस वीडियो में हम Online Transactions पढ़ने वाले हैं। Online Transactions मतलब अगर हम बात करें जितने भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, मतलब बिजनेस रिलेटेड एक्टिविटीज़ जितनी भी होती हैं, वो जब Online होती हैं तो वो E-commerce कहलाती हैं। तो वही है कि e-commerce stands for electronic commerce which means online commercial activities. मतलब क्या हुआ, जो भी सामान हम खरीदते हैं बेचते हैं बाय इलेक्ट्रॉनिक मीन्स, मतलब इंटरनेट के through, over the internet, power of internet को यूज़ करते हुए, उसको हम E-commerce बोलते हैं। और E-commerce जो है वो इंफॉर्मेशन, Online इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने से ही स्टार्ट हुई थी, जो हमने ब्लॉग डिस्कस किया था। तो ब्लॉग से क्या किया जाता था, Online इन्फॉर्मेशन स्टार्ट हुई, पहले Online इन्फॉर्मेशन शेयर करते थे और उस Online इन्फॉर्मेशन का फिर चार्ज लेते थे, तो उससे ये E-commerce का जो है स्टार्टिंग हुई थी और इसको नाम दिया गया था इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। अब इंटरनेट सर्विसेज बहुत सारी आ गई हैं जो बिजनेस चलाती हैं इंटरनेट पे, जो कि आपको सारी चीज़ें at your home, at your office provide कर देती है। जैसे कि गेम्स हो गए, स्टेशनरीज हो गई, हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स हो गए, या फिर आपको पार्टी वियर्स, जो भी, अ, ड्रेसेस वगैरह जो भी ख़रीदना है वो सारी चीज़ें आप Online परचेस कर सकते हो through, uh, different different mediums, different websites, और उसको हम online shopping बोलते हैं। तो the process of selling and buying products over the internet is called online shopping और ई Shoping. ठीक है, इसके लिए बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, पॉपुलर पोर्टल्स हैं, जो कि Amazon है, ebay, flipkart, बोनांजा, ये सारे Online जो है, अ, पोर्टल्स हैं जहाँ पे आप online shopping कर सकते हो। अब ई Shoping की कुछ advantages हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, कहीं फ़ायदा है तो कहीं साथ में घाटा भी होता ही है। तो हम advantages देख लेते हैं कि advantages ऑफ ई Shoping क्या है। सबसे पहले, सबसे पहली एडवांटेज ऑफ ई Shoping जो आती है वो है कन्वीनियंस। कन्वीनियंस की बात करें मतलब यहाँ पे सुविधा आपको ये है कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी दो, अ, स्टोर पे जाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ पे आप फिज़िकली जाएँगे, वहाँ पे लाइन में खड़े होंगे, परचेस करेंगे सामान, प्रोडक्ट पहले देखेंगे क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ें छोड़ के आपको फ़ायदा है कि आपको जस्ट लॉगिन करना है इंटरनेट का यूज़ करते हुए उस वेबसाइट पे, और आप अपना प्रोडक्ट देखो, जो चाहिए आप सिलेक्ट करो और आपको आपके टाइम पे विद इन टू डेज़ और विद इन अ डे वो चीज़ आपके घर पे पहुँच जाती है। सेकंड अगर हम देखें तो इंफॉर्मेशन एंड रिव्यू, मतलब जो प्रोडक्ट आपको चाहिए, जो प्रोडक्ट आपको ख़रीदना है, उस प्रोडक्ट के आपको बहुत सारे रिव्यूज़ मिल जाते हैं। मतलब जो ऑलरेडी ख़रीद चुके हैं वो लोग वहाँ पे रिव्यूज़ छोड़ते हैं, कंपनी के रिव्यूज़ होते हैं, साथ में उस प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन होती है, जिससे कस्टमर को ये चीज़ है कि वो प्रोडक्ट्स को कंपेयर कर सकता है कि कौन सा प्रोडक्ट मेरे लिए बेनिफिशियल है, कौन सा बेनिफिशियल नहीं है।
तो वो घर बैठे ही काम हो जाता है, वो प्रोडक्ट आइडेंटिफाई कर लेगा कि मुझे कौन सा ख़रीदना है और ऑर्डर कर देगा तो वो प्रोडक्ट उसके घर पे पहुँच जाता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत आसान बना देती है Shoping को। थर्ड फीचर हम देखें प्राइस एंड सिलेक्शन। प्रोडक्ट जो है वो डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से या सेलर से उस तक पहुँच रहा है, तो जो थर्ड पार्टी वाला कमीशन होता है, और उसके अलावा अगर हम थर्ड पार्टी कमीशन छोड़ भी दें तो पार्टीज़ जैसे बहुत सारे पोर्टल्स हैं, जैसे हमने बोला Amazon है, flipkart है, तो वहाँ पे प्राइस की बहुत ज़्यादा कंपैरिजन होता है कि flipkart पे ये चीज़ इतने रेट में मिल रही है, Amazon पे ये चीज़ इतने रेट में मिल रही है। तो इस कंपटीशन के चलते जो कस्टमर होता है उसको वो सामान ऑटोमेटिकली सस्ता मिल जाता है। तो वहाँ पे डिस्काउंट कूपन्स भी आते हैं, डिस्काउंट कूपन्स के साथ आपको रिफंड भी, बहुत सारे कैशबैक भी मिल जाते हैं। तो वो सारी चीज़ें का फ़ायदा उठा के कस्टमर जो है वो प्रोडक्ट सस्ते से सस्ता खरीद पाता है। फोर्थ अगर हम देखें तो नो कंपल्सिव Shoping, मतलब ये कि अगर आपने उस पोर्टल पे विज़िट किया है तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको वहाँ से प्रोडक्ट ख़रीदना ही है, और ख़रीदना है तो वो आपकी चॉइस है, आपको जो प्रोडक्ट ख़रीदना है आप वो ख़रीदो, नहीं ख़रीदना तो मत ख़रीदो। तो कहीं पर भी कोई सेल्समैन नहीं है जो आपको फोर्स कर रहा होता है कि सर ये प्रोडक्ट ले लो, ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, उसके फ़ायदे गिनाएगा, नहीं। वो आप रिव्यूज़ चेक करो, उस प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन चेक करो कि कस्टमर्स जिन्होंने ऑलरेडी यूज़ कर लिया है उनके रिव्यूज़ कैसे हैं, और उसके अकॉर्डिंग आप वो प्रोडक्ट को ख़रीदो। तो यहाँ पे नो कंपल्सिव Shoping वाला पार्ट आ जाता है कि यहाँ पे आपको कोई फोर्स करने वाला नहीं है कि आप ये सामान ख़रीदो। अब ये तो सारी हो गई advantages, साथ में कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, हम उन डिसएडवांटेजेस को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले डिसएडवांटेज आती है online shopping does not give us a personal touch of shopping. वो तो ऑब्वियस है ही सही। अगर आप एक कपड़ा खरीदने जाते हो तो पहले आप कपड़े की क्वालिटी देखते हो, उसको टच करके कैसा है, उसका मटेरियल कैसा है। बट वही चीज़ अगर आप Online ख़रीदते हो तो वहाँ पे आपको सिर्फ कस्टमर के रिव्यूज़ दिखते हैं, you can not touch it, आप उसको बिना देखे ख़रीद रहे हो, बिना टच किए ख़रीद रहे हो। ओरिजिनल वो क्लोथ आपके सामने नहीं है फिजिकली, वो सिर्फ आपको पिक्चर्स में दिखता है। तो उससे कई बार ये चीज़ होती है कि जो चीज़ चाहिए होती है वो चीज़ हमको नहीं मिलती है। सेकेंड डिसएडवांटेज आती है, an important issue is that the data security as making payments online is not completely safe. Online payment जब आप करते हो तो वो पूरी तरीके से सेफ नहीं है, क्योंकि बहुत सारी साइट्स, बहुत सारे पोर्टल्स ऐसे होते हैं जो कि एनक्रिप्टेड नहीं होते हैं। पर्सनल credit card और आपके debit card वगैरह की जो डिटेल्स होती हैं वो लीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपकी बैंकिंग डिटेल्स जो हैं, पर्सनल बैंकिंग डिटेल्स, वो सिक्योर नहीं रह पाती हैं। तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। थर्ड डिसएडवांटेज आती है कि अगर कोई साइट, वेबसाइट, कोई पोर्टल है जो आपको फ्री शिपिंग प्रोवाइड नहीं करा रहा है, मतलब फ्री डिलीवरी प्रोवाइड नहीं करा रहा है, तो वहाँ पे आपको उस डिलीवरी का चार्ज प्रोवाइड करना पड़ जाता है, जो कि थोड़ा सा महँगा हो जाता है, क्योंकि उस प्रोडक्ट पे वो कॉस्ट और ऐड हो जाती है। तो हम सोच रहे थे कि वो प्रोडक्ट हमको सस्ता मिलेगा, तो उसके बजाय वो प्रोडक्ट क्या हो जाता है, महँगा हो जाता है। तो वो कस्टमर के एडवांटेज के बजाय डिसएडवांटेज बन जाती है।
फिर fourth advantage, major problem in e shopping is the hassle in returning the product and follow up the refund. मतलब जैसे अगर आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, वो प्रोडक्ट आपको अगर पसंद नहीं आया and you want to refund it, तो वो रिफंड जो है उसमें इतनी सारी फॉर्मेलिटीज़ हो जाती हैं उस कंपनी के द्वारा जो वेब जो वेबसाइट चला रही है कि वो उसको फॉलो अप करना, रेगुलर बेसिस पे उनको कॉल करना कि सर प्रोडक्ट रिफंड हुआ, अमाउंट रिफंड हुई, तो वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती हैं और बहुत एग्जॉस्टिंग हो जाता है। नेक्स्ट आता है there is a huge risk of online fraud. यहाँ पे Online फ्रॉड भी होता है कि कई वेबसाइट्स फेक भी होती हैं जो आपको प्रोडक्ट दिखाती हैं और पेमेंट ले लेती हैं, डिलीवरी नहीं होती है। कई ऐसे भी होते हैं कि आपको पेमेंट लेके डिलीवरी कर देते हैं बट एक्चुअल थिंग आती नहीं है, आपके पास फेक थिंग आ जाती है। तो वो सारे फ्रॉड्स भी बहुत सारे होते हैं। तो this is the disadvantage of e shopping. अब हमने advantages देख ली, डिसएडवांटेजेस देख ली, अब हम अगर Shoping करना चाहें तो करेंगे कैसे, हम वो देखते हैं through the Amazon app. Amazon app जो है उसने बहुत सारी वेबसाइट्स क्रिएट कर रखी हैं फॉर डिफरेंट कंट्रीज़। इंडिया के लिए Amazon डॉट इन है, कनाडा के लिए Amazon डॉट सी ए है, अमेरिका के लिए Amazon डॉट कॉम है, और इसी तरह से उसकी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, मल्टीनेशनल कंपनी है, बहुत सारी कंट्रीज़ में उसकी वेबसाइट्स हैं। तो इंडिया में Amazon डॉट इन है। तो हाँ, Amazon के पहले हम थोड़ी सी डिटेल पढ़ लेते हैं कि Amazon जो है it is one of the largest online shopping website and it is an American e commerce and cloud computing company. ये E-commerce कंपनी है अमेरिका की, founded on July 5 1994 with headquarters in Washington. इसके हेडक्वार्टर्स जो हैं वो वॉशिंगटन में है। जुलाई 5 1994 में ये इस्टेब्लिश हुई थी। दैट मीन्स हम देख ले 24 इयर्स हो चुके हैं इस कंपनी को चल रही है। और इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाती है, कंप्लीट सारी रेंज मिल जाती है आपके हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स की, या फिर कोई भी प्रोडक्ट हम देख लें, इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस है, बुक्स, क्लोथ्स, फर्नीचर्स, जो चाहिए आपको वो चीज़ यहाँ मिल जाती है और सेलर्स से मिलती है प्रॉपर आपको डायरेक्ट, तो वो उसका रेट भी थोड़ा सा कम ही रहता है। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट के आपको डिफरेंट ऑप्शंस रहते हैं, नेट बैंकिंग रहती है, debit card, credit card, जिससे आप करना चाहें। कई बार कैश ऑन डिलीवरी भी आप कर सकते हो कि जैसे ही आपको प्रोडक्ट मिलेगा वैसे ही आप उसको पेमेंट देंगे। उसके बाद इसमें गिफ्ट वाउचर्स भी आते हैं, तो वो सारी फैसिलिटीज़ भी ये आपको प्रोवाइड कराता है। अब हम Amazon से ऑर्डर कैसे करेंगे, हम वो स्टेप बाय स्टेप एक बारी समझ लेते हैं। सबसे पहले आपको सर्च करना पड़ेगा आपके ब्राउज़र में Amazon डॉट इन। जैसे ही आप वेबसाइट खोलोगे तो आपको वेबसाइट पे कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको ऑल का बटन दिख रहा है। यहाँ पे आप आपकी कैटेगरी सर्च कर सकते हो कि आपको किस कैटेगरी का मटेरियल चाहिए। फर्नीचर हो गया, अप्लायंस, बुक्स, क्लोथ्स, तो वो कैटेगरी इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हो जिससे वो आपको प्रिसाइज जो चीज़ चाहिए वो उसी कैटेगरी से आपको वो सर्च करके चीज़ें दे देगा। अगर आपको स्मार्टफोन चाहिए तो आप स्मार्टफोन सर्च कर सकते हो और उसमें फिर आपके अकॉर्डिंग कौन सी कंपनी का चाहिए वो सर्च कर सकते हो, मॉडल नंबर सर्च कर सकते हो, वो सारी चीज़ें सर्च करने की फैसिलिटी है इसमें। और सारी चीज़ें आप सर्च करने के बाद उसमें आप आपके कार्ट में ऐड करना चाहते हो तो वो ऐड भी हो सकता है। तो जो डिज़ायर्ड प्रोडक्ट है उसके फीचर्स भी आपको दिख जाएंगे। जैसे ही आप उस प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे आपको वो सारे उसके फीचर्स की लिस्ट दे देगा। फीचर्स के साथ साथ उसकी स्पेसिफिकेशंस दे देगा कि इसमें क्या-क्या है क्या नहीं है। जैसे स्मार्टफोन की बात करें तो उसकी मेमोरी कितनी होगी, रैम कितनी होगी, उसका कैमरा कितने पिक्सल्स का होगा, वो सारी डिटेल्स आपको वो क्लियर करके दे देगा। फिर अगर आप उस प्रोडक्ट से सेटिस्फाई हो जाते हो तो वहाँ पे ऑप्शन आता है बाय नाउ। तो आप बाय नाउ पे क्लिक कर दोगे। बाय नाउ पे क्लिक करोगे तो अगर आपका Amazon अकाउंट पहले से नहीं है तो वो एक क्रिएट अकाउंट का, क्रिएट एन Amazon अकाउंट का पॉपअप देगा। वहाँ पे आपको अपना नाम, mobile number, email ID, password सारी चीज़ें करके एक Amazon अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। उसके बाद Amazon अकाउंट क्रिएट करने के बाद वो आपको वो प्रोडक्ट परचेज करने के लिए दे देगा। लेकिन वहाँ पे फिर एक फॉर्म आता है जहाँ पे वो डिलीवरी एड्रेस पूछता है कि आपको ये प्रोडक्ट कहाँ पे चाहिए, तो वो डिलीवरी एड्रेस आप डाल देंगे और क्लिक ऑन कंटिन्यू कर देंगे। फिर क्लिक ऑन कंटिन्यू करने के बाद फिर वो आपको पेमेंट मेथड पूछता है कि आपने एड्रेस तो डिसाइड कर दिया, अब आपको ये चीज़ प्रोडक्ट चाहिए कहाँ पे, चाहिए कहाँ पे वो तो हमने डिसाइड कर दिया, अब पेमेंट कैसे करोगे। अब पेमेंट मेथड में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, आप credit card से कर रहे हो, debit card से कर रहे हो, नेट बैंकिंग से कर रहे हो, और एक ऑप्शन आता है कैश ऑन डिलीवरी। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो लोग होते हैं वो प्रेफर करते हैं कैश ऑन डिलीवरी कि प्रोडक्ट मिल जाएगा हम उसको पेमेंट दे देंगे, और क्लिक ऑन कंटिन्यू कर दो। तो उसके बाद ओटीपी मांगता है बैंक से वो पेमेंट वगैरह के लिए जो भी प्रोसेस होती है पेमेंट की वो सारी, और उसके बाद आपको थैंक यू मैसेज मिल जाएगा अगर आपका ऑर्डर सक्सेसफुली हो गया है तो थैंक यू मैसेज आ जाएगा। और फिर जो टाइम लिमिट होती है उस एरिया में डिलीवरी की, वो उसके अकॉर्डिंग आप तक वो प्रोडक्ट पहुंच जाता है। तो दिस इज़ हाउ हम Amazon से Online Transaction करते हैं। कोई भी प्रोडक्ट हो आप खरीद सकते हो। नेक्स्ट आता है अब online transaction in E-Reservation, मतलब reservation करना है वो भी Online इलेक्ट्रिकली, है ना। तो E-Reservation means making a reservation और appointment for a service via internet. तो ये सारी सर्विसेज आप यूज़ कर सकते हो। तो online payment भी होता है, सेम प्रोसेस जैसे हमने Amazon में देखी, credit card debit card से पेमेंट करके आप reservation कंफर्म कर सकते हो। तो इस Online जो reservation है इसके हम बेनिफिट्स देख लेते हैं। सबसे पहले बेनिफिट्स ऑफ E-Reservation. सबसे पहला बेनिफिट है एक्सेसिबल एनीवेयर, मतलब टिकट अगर आप खरीदने जाते हो तो सबसे पहली चीज़, हम सबसे पहली बुरी चीज़ लगती है टिकट खरीदने के लिए टिकट विंडो पे लंबी लाइन लगती है, उस लाइन में आपको खड़े होना है, तो वो सारी चीज़ें आपकी हट जाती हैं यहाँ से टिकट विंडो पे जाने की। आप सिर्फ एक इंटरनेट एक्सेस वेबसाइट ओपन करेंगे, वहाँ पे सर्च करेंगे, आपको जो चीज़ होटल, फ्लाइट, ट्रेन टिकट जो भी बुक करनी है टिकट, वो आप इंटरनेट कनेक्शन के थ्रू बुक कर सकते हो। That is accessible anywhere. Second आता है कॉस्ट कटिंग। कॉस्ट कटिंग मतलब मल्टीपल वेबसाइट्स आप विजिट कर सकते हो।
और जहाँ से आपको सस्ता मिलता है वहाँ से आप बुक कर सकते हो, दैट इज़ कॉस्ट कटिंग। मतलब अलग अलग वेबसाइट्स होती हैं जो आपको प्रोवाइड करती हैं, और उसके बाद एयरलाइन का भी है वेबसाइट जहाँ पे आपको ऑफ़र प्रोवाइड करती हैं। कई वेबसाइट्स होती हैं जो आपको ऑफ़र प्रोवाइड करती हैं कि इतना परसेंट आपको कैशबैक मिलेगा, तो उसमें आपको टिकट Booking में डिस्काउंट मिल जाता है, कैशबैक मिल जाता है, और वो फ़ायदेमंद चीज़ होती है। थर्ड थिंग आती है कमीशन फ़ी। अगर आप किसी एजेंट के थ्रू बुक, टिकट बुक करवाते हो तो उसको एजेंट को आपको कमीशन फ़ीस देनी पड़ती है। लेकिन अगर आप Online reservation करा रहे हो, खुद से कर रहे हो, तो वो Online reservation पे आपको कोई कमीशन फ़ी नहीं है, वहाँ से आपकी कमीशन फ़ी बच जाती है। नेक्स्ट फीचर आता है क्विक सिस्टम। क्विक सिस्टम मतलब जब आप ई सर्विस यूज़ कर रहे हो reservation की, तो वो बहुत फास्ट होती है। उसके सर्वर्स इतने हायर उसके होते हैं कि वो फटाफट सारी Booking प्रोसेस जो भी रहती है वो फास्ट हो जाती है। credit card जो भी आप चाहें जिससे पेमेंट करना चाहें वो फटाफट पेमेंट भी हो जाता है। फिर चेंजेस इन कैंसिलेशन की बात आती है तो वो भी बहुत जल्दी हो जाती है। आपने इधर कैंसिल का बटन दबाया, इधर वो टिकट कैंसिल होगी और within one day, two day, three days जो भी वर्किंग डेज होते हैं उनके उस डे में वो आपका पेमेंट रिफंड भी हो जाता है। तो वो सारी चीज़ें बहुत ईजी हो जाती हैं आपके लिए। नहीं तो आपको फिर विंडो पे जाना है, टिकट कैंसिल करानी है, वो सारी प्रोसेस बहुत लंबी हो जाती है। नेक्स्ट आता है कस्टमर रिव्यू। कस्टमर रिव्यू भी ई reservation के टाइम पे होता है कि आप इस सर्विस को यूज़ करें कि नहीं करें। किसी को अगर सर्विस बेकार लगती है तो वो वहीं पे रिव्यू लिख देता है कि this website has a very bad service और उसकी इसको यूज़ नहीं करना है, तो वो हम यूज़ नहीं करेंगे फिर। तो रिव्यूज़ की भी फैसिलिटीज़ होती है। फिर safe and reliable E reservation की अगर हम बात करें तो Online Transaction है और उसके साथ साथ रेलवे है, एयरलाइन है, इंडियन रेलवे है, तो यहाँ पे सिक्योरिटी की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है और यहाँ पे ये इसीलिए सेफ़ बनाया गया है जिससे कोई भी आपकी confidential credit card, debit card details, banking details किसी तक ना पहुँचे। तो ये ऑलरेडी एनक्रिप्टेड होते हैं, सेफ़ होते हैं, सुरक्षित होते हैं। Okay, so this was the advantages of E reservation. अब हम आते हैं reservation हम कर कहाँ कहाँ सकते हैं, किस किस का। तो अगर हम reservation की बात करें तो हम होटल का reservation कर सकते हैं, ट्रैवल टिकट्स का reservation कर सकते हैं, मूवी टिकट्स के reservation कर सकते हैं, इवेंट्स का reservation कर सकते हैं, स्पोर्ट्स मैचेस का reservation कर सकते हैं, बुक माई शो करके वेबसाइट है, IRCTC है, तो ये सारी वेबसाइट्स हम और आगे बढ़ते हैं। तो reservation प्रोसेस की अगर हम बात करें तो reservation प्रोसेस के लिए बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो कि IRCTC है, make my trip, book my show, Yatra dot com, these all websites are there जो कि आपको reservation प्रोवाइड कराने में हेल्प करती हैं। तो reservation अगर आपको करना है तो उसके लिए सबसे मेन बेसिक चीज़ आपको चाहिए इंटरनेट कनेक्शन, क्योंकि हम ऑलरेडी बात कर रहे हैं ई reservation है तो इंटरनेट कनेक्शन तो चाहिए ही चाहिए। इंटरनेट कनेक्शन के बाद आपको online payment फैसिलिटी भी होनी चाहिए, क्योंकि reservation आपका कंफर्म जब ही होगा, ये कोई प्रोडक्ट हम नहीं मंगा रहे हैं जो आप कैश ऑन डिलीवरी दे दोगे, यहाँ पे reservation हो रहा है। तो reservation के लिए आपको सबसे पहली प्रायोरिटी पेमेंट फैसिलिटी आपके पास होनी चाहिए कि आप तुरंत पेमेंट कर सको, जिससे आपकी टिकट बुक हो जाए। तो ये सारी चीज़ें आपको ज़रूरी है, उसके बाद आप टिकट बुक कर सकते हो। अब हम देखते हैं कि जो IRCTC वेबसाइट है हमारी इंडियन रेलवे की, उससे आप Booking कैसे करते हैं। तो उस पर Booking करने के लिए जब आप IRCTC की वेबसाइट विजिट करोगे तो वहाँ पे वो आपको registration का पूछेगा। पहले अकाउंट होना ज़रूरी है, उसके बाद ही आप Booking कर सकते हैं। तो वो registration के लिए बोलेगा register to create an account on the website. तो आपको वहाँ registration करना है। Registration फॉर्म ओपन होगा कुछ इस तरह का, जहाँ पे आपको सारी डिटेल्स जो भी पूछी जाएँ आप रिस्पेक्टिव डिटेल्स फिल कर दें। और उसके बाद जब अकाउंट क्रिएट हो जाएगा तो वो लॉगिन का ऑप्शन बोलेगा। लॉगिन के ऑप्शन से आप अपने यूज़र नेम, आईडी, पासवर्ड जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें डाल के लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद वो आपको सर्च करने के लिए बोलता है कि आप ट्रेन टिकट्स सर्च कर लो कि आपको कहाँ से कहाँ तक जाना है। और उसके बाद हम सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद ऊपर वो इस तरह से दिखाता है। ये फॉर्मेट जो है मे बी पॉसिबल आपको मिले, मे बी पॉसिबल नहीं मिले, क्योंकि फॉर्मेट्स जो हैं कंटिन्यूसली चेंज होते जाते हैं और हर वेबसाइट पे अलग-अलग होते हैं। तो ये फॉर्मेट में आपको ऊपर दिखाएगा अवेलेबिलिटी डेट लिखी हुई है सेवन फाइव टू थाउजेंड सिक्सटीन, उसमें आपको इतनी अवेलेबल सीट्स हैं, इतनी अवेलेबल है, इतनी अवेलेबल है, तो वो अवेलेबिलिटी दिखाता है। नीचे लिखा हुआ है देखो करेंटली अवेलेबल, अगर लिखा है तो मतलब अवेलेबल है। आर ए सी है मतलब अगेंस्ट कैंसिलेशन है। वो सारी प्रोसेस IRCTC की होती है। आर ए सी, वेटिंग, जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको लिखा हुआ दिखा देगा। अभी अवेलेबल है तो वो अवेलेबल दिखा रहा है। अगर आपको बुक करनी है तो नीचे बुक नाउ का बटन है, उस बुक नाउ के बटन पे क्लिक करो। वो बुक नाउ पे आप जब क्लिक करोगे तो वो जर्नी डिटेल्स पूछेगा आपकी। ये नेक्स्ट विंडो ओपन होती है, इसमें आपकी जर्नी डिटेल्स लिखी हुई है। देखो ट्रेन का नाम लिखा है, कहाँ से कहाँ तक जाना है वो लिखा है, और उसके बाद नीचे पैसेंजर डिटेल्स फिल करने के लिए बोलता है कितने पैसेंजर हो। यहाँ पे एक की Booking हो रही है, एक ही Booking करते हुए दिखाया है, भास्कर लिखा है, एज लिखी है, जेंडर लिखा है, berth preference lower middle upper कैसी चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ शो करके नीचे डिटेल्स अगर और पैसेंजर्स हैं तो और पैसेंजर्स की डिटेल फिल करें और उसके बाद आपकी टिकट बुक हो जाएगी। और टिकट प्रिंट होती है, प्रिंटिंग का ऑप्शन आ जाता है वहाँ पे, ई टिकट लिखा हुआ रहता है और टिकट आपको कुछ इस तरह से दिखती है। टिकट्स चेंज होती रहती हैं, फॉर्मेट चेंज करता रहता है IRCTC, कई बार चेंज होता है तो वो फॉर्मेट अपडेटेड फॉर्मेट कुछ और हो सकता है, नया फॉर्मेट कुछ और हो सकता है, तो ये आप देख लेना। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, ये तो हो गया ticket booking का। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं वो होता है live and non live reservation. ये आपका लास्ट टॉपिक है इस वीडियो का, live and non live reservation. इस live reservation में हम इस तरह के reservation होते हैं जो ऑन द स्पॉट कंफर्म हो जाते हैं। मतलब इधर आपने पेमेंट किया सर्विस प्रोवाइडर को और सर्विस प्रोवाइडर से फीडबैक आ गया, आपकी टिकट बुक हो गई, ये रही आपकी टिकट। तो this is live reservation. Online reservation तुरंत हो जाता है, live reservation है। और इसमें इंफॉर्मेशन, एक्चुअल प्लेस, होटल, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, कुछ भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट आता है non live reservations. Non live reservations वो reservation होते हैं which can not be confirmed Instantly as they are handled by third party. वो थर्ड पार्टी के द्वारा हैंडल होते हैं। मतलब मैंने किसी को बोला कि भैया मेरा reservation कर दो, उसने बोला ठीक है इतना पेमेंट लगेगा, आप मुझे पेमेंट दे दो, मैं reservation करवाता हूँ। मैंने उसको पेमेंट दिया, वो reservation कराएगा। जब कराएगा, जब मुझे टिकट मिलेगी। तो ये ऑन द स्पॉट नहीं हुआ, मैं थर्ड पार्टी पर डिपेंडेंट हूँ कि वो थर्ड पार्टी थर्ड पर्सन है, वो थर्ड पर्सन मुझे टिकट ला के देगा और उससे टिकट मेरी बुक होगी। तो इस वीडियो में हमने Transactions देख लिए कि Online Transactions हम कैसे करते हैं, उसके बाद reservation कैसे करते हैं, टिकट कैसे बुक होती है। तो अगर आपको चाहे आप तो घर पे भी टिकट आपकी बुक कर सकते हैं। So this was the end of the video. Next video में हम इसका सेशन 8 पढ़ने वाले हैं। इंटरनेट सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो नेक्स्ट वीडियो मिस मत करना। इंटरनेट सिक्योरिटी है, इंटरनेट सिक्योरिटी में हम पढ़ेंगे कि सिक्योर कैसा है इंटरनेट हमारा पूरा। ओके, तो thank you for watching the video. Please like, share and comment, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब कर देना, bell icon पे क्लिक कर देना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का अपडेट तुरंत आ जाए। Thank you.